को वर्लकाप के स्कॉप्स से ब्रॉप कर दिया जया सकता है विराड कोली टी ट्वञंडी वर्ड कब का हिस्था का नहीं होंगे जिस तरह से वह खेलता है जिस तरह से वह गेम को understand करता है टिराड कोली क्या इंडियन टीम का पाड़ दुबारा से बनेंगे आज अपनी हुक मडामी की हुई है यह सिंगल को डबल में कनवर्ट करके ना यह हडबड़ी मचा देता है सामने वाली टीम है अब्रिवान वेलकम बैक तो मैं चैनल स्टंप्ट बाइ मिम्स सो आज हम रियक्ट करने वाले हैं पंजब किंग्स और रोयल चलेंजर बैंगलोर क जो मैच नंबर 6 IPL 2024 पकिस्टन रियक्शन आपको दिख पार है स्क्रीन पर सो 100% नॉट सब्सक्राइब देवनत लगते हैं वीडियो करने के लिए अप लोग अगर सब्सक्राइब करेंगे पर सो के खरीब दोनों ये टॉप अटर में रंच कर चुके हैं तो आपको भी ओन कर दीजिए ता कि पजास प्लस का एफिर दो लोगा भी आपसे बोली ती किया शास्तिरी कुछ डाउटफुल बाते कर रहे हैं कि जो बैस्ट होगा सिप पाकिस्तान का मैच नहीं है उसने बात निकाली थी नुई यॉप में कोली किता एहम होगा तो भाई आज उसने वापिस हर्शा बोगले से वो बात की कि मैंने कल मैंने पूरी सुनी कैविन पीटरसन ने विरात के खेलते में का कि मैं रवी शास्तिरी से वो छोड़ता चोड़ता नहीं है पीटरसन भी उसने क मैं कल यही बाते कर रहा था रवी शास्तिरी से कि भाई विरात क्यों इंडिया के लिए हमेशा से जरूरी है और अभी भी जो उसकी फिटनेस है जो फॉम है जिस तरह से वो खेलता है जिस तरह से वो गेम को अंडेस्टेंड करता है चेजिंग कॉस में बिलीव मी गाइस आ बाउंस ले गई तो अनुजरावत ने बड़ा अच्छा उचल के कैच लेके चलता किया तो आज की पिछ अच्छी नहीं थी पीछे से बड़ा ओफर कर रही तो ने दूसरा है कि पंजाब के रंस जो मैंने बताया वो बेतर रंस ते डिफेंड करने वाले देवासे ने बता है और विराट भी जिस अंदाज से विराट पॉइंट पर आपने देखा हो गए ठीके पूरा शौट नहीं आया बल्ले के ओपर और वो खुबसूरत के लिए के और पटेल को पता है कि विराट को कैसे आउट करना चले यू ले ले आपने के पटेल जादा है क्योंके वो ख शकल में निकला है उसने आके मूड बनाया है कार्तिक का भी कार्तिक के बदले में वह लिया आ रहा था आलगे एक ही बॉल खेला था वो एक दो लेकिन लगा अच्छा नहीं रहा था कि दरा वो आगे पीछे शाल लगा मैं अनुजरावत का डिसमिसल ठीक नहीं लगा इंप पाटी दफन हुए आज दूसरी विराट ने दफन पता किदर के है ये वो पिष्टी जहां हमने स्टार्ट में क्या बता है सबसे हदा बाउंसा हाँ ठीक है और विराट में में आज रबाटा को जो पहली बॉल पे आगे निकल के चौका मारा रहा है ये वाली बॉल साइडिड मेंचता ही है अब आपको अजीव लगेगा ने बताओ ये वन साइडिड मेंचता अगर शाशांग सिंग उनको तेजरंस करके नहीं देता और आर सी बी का इतना बुरा हाल टॉप ओडर में शायद अब टोर्नामेंट में आप नहीं देखेंगे डूपलेसी ने चलाई अचा नॉर्मली क्या होता है डूपलेसी मारते है विरात अंकर करते हैं ये होता है आज जब विरात मार रहे थे तो समझ नहीं आया कि डूपलेसी भी क्यूं मारने लगे और फिर गोरक हमने में रियाए है उन्छे सबसे ज़्यादा डूपलेसी का और केमरण पर हैरत हुई कि विराद कोली को वर्ल कप के स्कॉट्ट से ड्रॉप कर दिया जा सकता है विराद कोली क्या इंडियन टीम का पार्ट दुबारा से बनेंगे टी टीम का यह वह सवाल है जिन्हों ने पूरी सोचल मीडिया पर आज अपनी हुक मडानी की हुई है वेंगे जुजजरे वीब जाली जाली दो कर्ट रखाइ प्राइब है लाज़ग्ण है अप्राइब नहींगे उखैब वोलिट जाली उख्राइब टॉर्श झाली जेखिक जिन्ग टॉर्ट झाली कि तैंसने इंग्नातिग एंट झाली प्रुलिट था है यहिंगे भी पी पाय। है लिए गड़ बहुंज आपड रिए भूंस तो इसा प्रागा तो अजिए लिए कर दो एक्षार भागा। आफिर में नहीं कर पाता। लॉम्रोर की लाइन हाटे डिनिंग थी जबर्दस्ट जो चक्का उसने फिटता है। मैंने किंग नहीं लिखा है। को नहीं हर दफर पिटता है। अरशल अरश्दीर को तो शाहिंचा अफरीदी ने भी चक्का करा दिया ता महलवन में। बाबर को बैनि मोल पर आउट जिया जब इसको यह बोलिंग कर रहा है। बाबर रिजवान आउट हो गया ते इससे महलवन में। इसकी मासूमिया जैसी है कि जब यह इससे कैच छोड कार्ड में रनिंग बिट्वीन दा विकर्ट तो आईगी ही नहीं कहीं पर इतने डबल भागा है वो बहाई मतलब और इस विराट कोली की ना सीधी सी टेकनीक है मैच को जब वो चेस जब करता है ना वो उसकी एक सोच है यह सिंगल को डबल में कन्वर्ट करके ना यह हडब विराट ने कहा कि मैं देखता हूं कि सामने वाली टीम कब फरस्ट्रेट होती है क्योंकि जब यह चीजें होने लग जाती है अब रन भागते हो सिंगल को डबल में कन्वर्ट कर देते हो वह आपस में उलजने लग जाते हैं सामने वाले प्लेयर और यही चीज वो इसी ची जो बॉट यही चीज़ँ प्लावर कर इच चीज़ट चीज़ें गही चीज़ट है